अस्सलाम अलेकुम गैस वल्कम बैक टू शेवास खान मोटो व्लागिंग चैनल गैस यहां पर क्या है मालूम जबर्दस तरीरे से मिंटेन कर रहे हैं उम्रे के पुरे अरकान होगा बताए भई वो क्या है मालूम उम्रे के अरकान होगा आप लंग को पुरे जबर्दस सप्रेट वीडियो दालूँगा मैं आप लंगा वो देखेजिए आर गाल रहन सड़्िए जबर्दस दीन अरूम उन्जाओ अंदु ए लहां वें दीनियी जाह अभी जाडियो-व हम उनकान है वई ब लडियो वहादिए लों प्रे मतियान ने । एम्र्मेद मिषज़ में युढ न लादियो आ आदासितल्ई। लाइके मुबार्ट बादे आप तमामे फ़ाने एक्राम के कुबाव अँर्वल की जानिव से الحمدللہ شہدال المکرم میں آج پہلا استقبال مکت المکرمہ کی سرزمی پر آپ کا کیا جاتا ہے میں بلا تفسیر و تمہید آپ کے سامنے عمرے کے فرائض عمرے کے واجبات اور عمرے کے متعلق احکام و ارکان کا ذکر کرنا ضروری سمستہ ہوں وہ اس لیے کہ عمرہ ادا کرنے کے عبادت ہے اور ہر عبادت کو ادا کرنے کا پیار آقا علیہ السلام نے کوئی نہ کوئی طریقہ بین فرمایا مثال کے طور پر آپ نماز کو لیں جب آپ نماز پڑھنے کا ارادہ کرتے ہیں تو ہر نمازی نماز پڑھنے سے پہلے اپنے لباس کو پاک کرتا ہے اپنے بدن کو پاک کرتا ہے اور وضو کر کے اب جو ہے مسلح پر جا کر نماز پڑھنا شروع کرتا ہے جو باتیں میں نے بیان کی نمازی کے بدن کا پاک کرنا نمازی کے لباس کا پاک کرنا نمازی کا وضو کرنا اگر کوئی نمازی نماز پڑھنا چاہے और इन तमाम बातों को छोड़ते हुए जाकर के डारेक्ट मुसल्य पर खड़ा हो जाए और अल्जा हुद्वर के के नमाज को शुरू कर दे तो क्या उसकी नमाज होगी हर जी तुसकी नमाज अदानी हो सकती जिस तरहा नमाज पढ़ने के लिए हर नमाजी को अपने बदन का पाग करना अपने लिभास का पाग करना और वजू करके नमाज शुरू करने का हुख मेह इसी तरह से उम्रह एक अबादत है उम्रह अदा करने के लिए उम्रह Persian करने के लिए यार आकाः अल कि जब उम्र अदा करने वाला उम्र अदा करने की नियत से चले तो हालतِ हराम में रहते हुए नियत के साथ तन्बिया पढ़ते हुए मिकाद को अबूर करके खुतुद हराम में दाखिल हो जाएं। ये उम्र का सबसे पहला फर्जिन मिकाद क्या हैं खाने काबा से तकरिबां दोसो धाई सो तिन सो चार सो साड़े चार सो किलो मिल्टर की दोरे तक नुख तलिफ सिंटों की जानी प्यारे आखा आखा अलिए स्ञाट वसलाम में निशान दही फरवाई कि इन मकामाद से जब अदा करने वाले गुजरें तो हालते हराम में हों जिस तरह मदीना मुनवरा से आने वाले मदीना मुनवरा से निकलने के बाद सबसे पहले जो मिकाद हैं रियास से आने वाले ताइफ के अंदर करनलमनासिल मिकाद हैं इंडिया से आने वाले प्लैन के अंदर यलमनम से आता हैं तो उसको चाहिए कि हराम की हालत में रहते हुए नियत के साथ लबेक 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 की सदाओं को बलत करते हुएं हुदूद हरम में दाखिल हों ये उम्रे का सबसे पहला फर्ज है और मेरा हुसन जन है कि अलहुदुलिल्ह आप तमाम जार्ने इकराम पहले ही से इंडिया से हराम बांगर तलभी आ पुर्दे हुएं नियत के साथ जुदुलिल्हरफ में दाखिल हो चुके हैं अब आपका उम्रे का पहला पर्ज अदा हो गया उम्रे का दूसरा फर्ज है हालते वुदू में रहते हुएं खाने काबा के साटों चक्कर तवाफ के मकमल करना पहले चक्कर से ले करके साफ़े चक्कर तक आप का वुजुर हैना जरूरी हैं। बिल फर्द किसी वज़ा से अगर किसी का वुजू पहले तीचक्रों में तूर जाता है। उसको आए फॉरन बाहर निकले और वुजू करें लेकिन अब अपने तवाफ दोबारा शुरू करें इसी तरह से अगर किसी का वुजू तीन चक्रों के बाद में तूट जाता है फिर भी फॉरन बाहर निकले और वुजू करें लेकिन अब तवाफ दोबारा शुरू करने के जरू बिल्स तूट जाता हैं। और वजल तूटने के बाद कोई बंदा उसको एग्नोर कर दे। रसमें चक्तर लगाते रहें। तो जिस तरह उसका वजल तूटा वहीं उसका दाफ फतम हो जाता है। उसका तवाफ वही से बातिर हो जाता है जिसकी वजा से उसके उपर एक बक्रा जिबा करना दम वाजिबा सकता है ये उम्रे के दो फर्ज हो जाते हैं जब आपका तवाफ हादते बुजु में साथ चक्रा कम्प्लिट कर लेते हैं उसके बाद आपके लिए दो वाजिब रहते हैं पहला वाजिब सफा और मर्वा के दर्मियान साथ चक्रों की सरी मुकमल करना जब आप सफा पर खड़े हों किबला रुहोकर के इस्तिलाम करेंगे हतेलियों को बोसा देते हुए नियत करेंगे अल्लाहम इनी उरीद सायां बेन सफा और मर्वा सबात अश्वात लिल्लाह ताआला वैस्सिर हु ली वतकब्बल हु मिनी एल्लाहमे तेरी रजा के लिए सफा और मर्वा के माबें सई का इरादा करता या करती हुम इसको अपनी बारगा हमें कुबल फर्मा और हमारे लिया आसान फर्मा जब आप ये नियत करने के बाद सफा की पाड़ी से उतरते हैं मर्वा के तरफ चन्वा शुरू करते हैं तो चंद कदमों के बाद आप देखते हैं के छट की तरफ ग्रिन लाइटे लगी हैं मर्द हजरात हलके लिके कदमों से आपकी सखी का पहला चक्र मुकमल हो जाता है फिर मर्वा से वापस सफा को आते हैं तो सखी के दो चक्र मुकमल हो जाते हैं बाद लोग नए होने की वज़ा से या लाइल्मी की वज़ा से क्या करते हैं वो सफा देश्रू करते हैं और यूं घूम करके मरवा से वापस सफा को आते हैं तो एक काउंट करते हैं, ये गलत है, वन साइड वन राउंड काउंड करते हैं, और सेकंड साइड सेकंड राउंड काउंड करते हैं, यानि के सफा से मरवा एक चकर, फिर मरवा से वापस सफा एंगे तो दो चकर, फिर इस तरह मर्वा की पहाड़ी पर हमारे साथ चक्र सगी के मुकमल हो जाते हैं यहां पर मैं सगी के साथ चक्र और तवाफ के साथ चक्रों में एक बड़ा वाज़ फर्क करना समस्ता जरूरी हूं कि जिस तरह से हमारा सबाव के साथोचक्र में वजू रहना ज़रूरी था अब सफ़ामर्वा के तर्म्यान वजू रहना ज़रूरी नहीं मुझाता है तब बी ठीक है अगर वजू नहीं तो यहां पर आपको तबारा वुजू करके आने का हुकम नहीं आप साच चकर सफ़ा मर्वा के वजू टूटने के बाद भी अदाद कर सकते हैं जब आपकी सगी के साथों चकर मुकमल हो जाते हैं मर्वा की पहाड़ी पर ठेर करके आप दुआ करें अब यहां से हमारा उम्रे का एक आखरी अरकान बागी रहता हैं सर के बाल कटवाना या मुडवाना मर्द हजरात को चाहिए अपने सर के मुकमल बाल निकलवा दें आउरतों को चाहिए अपनी चोटी के आखर के बाल लें चोटी वाले उम्ली पर एक बाल लपेटें या तकरीबन अंदाजे से एक इंसे लेकर के डेड़ या दो इंच की मिगदार तक वो बालों की तक्सीर कर दें जब आपके बाल कर जाते हैं अलहुद लिल्ह आपका अमरा मुकम्र हो जाता है ये उमरे के अंदर चार ऐसे अरकान हैं कि जिनका अदा करना बहुत जरूरी है जिस तरह मैंने आपको नमाज की मिसाल शुरूर में बयान की हैं कि नमाज पढ़ने के लिए नमाजी के बदन का पाक करना नमाजी के लिबास का पाक रहना नमाजी का वुदू से रहना जरूरी है इसके अंदर और बहुत सारी बाते है शरायत हराम है शरायत अम्रा है हमने किस वकत इस्तिलाम करना है किस वकत हमने इस्तिलाम करना है बहुत सारी बात इसारा रहे गई हैं मैं आपको अपने साथ में रखते हुएं कदम बाकदम रहनमाई करते हुएं और जो जो मकामात आते रहेंगे उन मकामात पर दुआ वगरा पढ़ाते हुएं साथ रहने की कोशिश करूँगा आप लोग भी जिम्मधारी के साथ में आज पहला अमरा पूरे ग्रुप में शामिल होकर के साथ करने इसके आप कोई फाइदे हैं पहला फाइदा इंशाला आपको रास्ते वगरा आसर यार करने मासे आसानी रहेगी दूसरा फाइदा ये हैं कि जब भी आप मश्जद आईशा, मश्जद जवरानम या सुनाह अदेबिया या वादिये ताइद से आप अमरा पाइदा करना चाहेंगे तो आपको अल्हा अमरा करने में बेहत आसानी रहेगी मैं दूा करता हूँ कि अल्हा तबार को देदाओना हम सब की जानब से जिस अम्राद नाम से करते हैं जब आ कर दूसरे अम्राद करें जाकर ग्राह करें अ अब दोसरे अम्राद करें बेह। अपने होटर्द से आप आहरां बान ur A dar रहें और नियत के साथ आप चाहने जा आएँगे ऑफ अम्राद करना करना चाहते हैं कि पूरी उम्मत के नाम से अदा कर लेते हैं तो इस उम्रे में हुदूर आलिए सुलाद वासलाम की उम्मत के तमाम जो लोग हैं वो सारे के सारे आजाते हैं बाद लोग अपने खासे करते हैं वालिदा का, वालिदा का, खांदान वालों का लेकि उससे बहतर भी है कि पूरी उम्मत के अंदर उसमें सहाबा भी आ जाते हैं, आउलिया भी आ जाते हैं और बड़े-बड़े उलमा बड़े गुनागार सियाकर सारे आदमी उसमें आ जाते हैं और अब अब आपने खजानों से बराबर सवब अता फर्माटा जाए तो इस सबसे बहतर उम्रा मेरे नजर में यह है कि एक उम्रा उम्मत मुहम्मद या सरकार सुन लाओ ताला आलिहीं वसल्म जाने से अदा कर लिया जाए अब नियत अपन करना जाना अद्वी में करते हैं अब समझे आप डाल में कि पूझ निस होती हमसे यहाने तो नहीं आता है असल में नियत क्या है दिल के इरादे का नाम जबान से केरेना बहतर है जब आप घर से चले तो आपके इरादाता मेरे नियत करनी है हाला के पुरान के अंदर है लहा फैर्बाय्amosals यहाने डादमे से पुरान का इरादे कमे से का इरादे कि लिए два कि अरौ की नाम से अगर आपको आरभी के लिए हलाकर अर्बी के अलगा अरौकी अउल्फास तो यह ब suffers इसिरहाली वतकब्बल हु मिन्नी वाहरमतु भीहालि लिल्लही ताला और मैंने अहराम अल्भा की रजा के लिए बांदा तो यह सारे अल्भाज अर्भिक हैं लेकिन हाद इनसान को इतना लंबा पढ़ना नहीं आता है तो वो सिर्फ इतना इरादा कर ले या अल्ला मैंने यह क्राव जो अमरा इहर्ण बांदा है, अमरा अधाकर्मे के लिए फौला की दानी थिया तो मेरी तरफ Apple परने इसमका नहीं आता फर्मां कि दो अ घर सकते हैं तो हला कि पहले का मतलभ है जो मैं आपको ले प्लंग से नहीं पुश्च करूँ गया, आप लोगों, मेरे साथ निलके रिपीट करना है। करना दो सफा मरवा करना तीन बार कड़वाना चार ये चार बाते जरूरी है चलेंगे अगर किसी को आप में से विल्चेर की जरूरत है को ऐसे हैं जो नहीं चल सकते हैं तो यहां से लेकर के जाएंगे